And welcome to online fishery. स्वागत है आपका Online free Study. तो फ्रेंड्स, हम 11 ए एम पर सुबह सुबह जो है MP PATWARI के previous year question उनको देखते हैं और हम जो है हर दिन जो है एक एक शिफ्ट या एक, एक या दो शिफ्ट हम डेली करते हैं। ओके, और मैथ के हम क्वेश्चन में लगा रहे हैं जिसमें हम 22 तारीख की आज फर्स्ट शिफ्ट करने वाले हैं। बाकी सारी शिफ्ट जो है मैंने ऑलरेडी करा दी हैं, तो जाकर आप उनको देख लीजिएगा। ओके, और उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट रहता है जितने भी स्टूडेंट वीडियो देखते हैं, अगर अच्छा लगता है प्लीज़ इसको लाइक कर कर आगे जरूर बढ़ाएंगे। ओके, और ये रियल आपको क्वेश्चन मैं कराता हूँ यहाँ से, और आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो इसकी pdf भी आपको telegram Group पर मिल जाती है। telegram Group का नाम है Online free Study, at the rate लगाकर Online free Study लिखेंगे। Online free Study पे सारी जो है pdf आपको मिल जाएंगी। ओके, और आपको वहाँ पर नोट्स भी मिल जाएंगे। ओके, अगर आपको नोट्स चाहिए तो बिल्कुल मुझे जो है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपको नोट चाहिए, तो वो telegram Group पर बाकी आपको मिल जाएंगे, प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। ओके, बाकी जीके और आपका जीके है, जीएस है, वो आपको भी वो भी मिल जाएगा। ओके, और आपका एमपी का जीके ऑलरेडी मैंने स्टार्ट कर दिया है। सेवन पीएम पर आपको सेवन पीएम पर आपको एमपी जीके मिल जाएगा। ठीक है, एमपी जीके मिल जाएगा, वो जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एमपी जीके के साथ साथ जो है previous year question भी हम लगाते चलेंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारे पास, एक दौड़ में ए और क्रमशः बी, ए 15 किलोमीटर और बी जो है 18 किलोमीटर से दौड़ते हैं। यदि दूरी तय करने के लिए ए बी से 20 मिनट अधिक लेता है तब दौड़, तब दूरी इसके बराबर है, यानी दूरी जो है कितनी है आपको ये बताना है कि डिस्टेंस एक्चुअल में कितनी है। देखिए इन इस क्वेश्चन को आप Time and work वाले जो है फॉर्मेट से भी कर सकते हैं। ओके, चाहे तो आप जो है इसमें फार्मूला भी लगा सकते हैं। ओके, पहले मैं फॉर्मूले से करा देता हूँ आपको फार्मूला क्या होता है। देखिए जब आपको क्या दी हो, दो स्पीड दी हो, ठीक है, और आपको ऐसा व्यक्ति और आपको क्या दिया हो, टाइम का क्या दिया हो, डिफरेंस दिया हो, टाइम का क्या दिया हो, डिफरेंस दिया हो, तो आप कुछ नहीं करेंगे, स्पीड 1 ओके और स्पीड 2, ठीक है, और आपको इन दोनों का स्पीड का स्पीड 1, देखिए मान लीजिए स्पीड 2 हमें हमारी बड़ी है तो स्पीड 2 को घटा लीजिए, ओके, और स्पीड 1 को जो है यहाँ से घटा लीजिए। ओके, इनका इंटू किस में करना होता है, जो आपका डिफरेंस है टाइम, टाइम ओके, जो आपका टाइम है, यानी टाइम कितना है, 20 का डिफरेंस है, तो हम वहाँ पर क्या कर लेंगे, 20 का यहाँ पर इंटू कर लेंगे। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्या है, एक व्यक्ति क्या है, एक व्यक्ति यहाँ दौड़ रहा है तो दूसरा व्यक्ति भी यहीं दौड़ रहा है। ओके, तो इसलिए जो है यहाँ पर हमने माइनस लगाया। नीचे क्यों माइनस लगाया, माइनस इसलिए लगाया है क्योंकि रिलेटिव स्पीड जब अगर आप दोनों एक ही दिशा में दौड़ रहे होंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, इनका माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, ओके, ये चीज़ आपको पहले भी पता होगी। चलिए एस वन की एस वन हमारा कितना है, 15 है, ठीक है, ठीक है, फिफ्टीन है, एस टू हमारा एटीन है, ओके, और ये पंद्रह अठारह में से पंद्रह घटाएंगे तो इसमें आएगा तीन, ओके, यहाँ पर है ट्वेंटी, ओके, ये है ट्वेंटी। इसको आप कर दीजिए तीन छः अठारह, ओके, अठारह करेंगे यहाँ पर और छः का इंटू करेंगे बीस में तो एक सौ बीस आएगा, एक सौ बीस हमारा ही है, ओके, और ये पंद्रह का इंटू करेंगे पंद्रह, ठीक है, जीरो यहाँ पर कर दीजिए, पंद्रह दूनी तीस, ओके, यहाँ पर आ गया पंद्रह और ये अठारह, एक अठारह आ गया, ठीक है। अब ये अठारह क्या आ गया, ये अठारह सौ क्या आ गया, देखिए क्वेश्चन क्या है हमारे पास, किलोमीटर प्रति घंटे में आपको बताना है और यहाँ पर बीस मिनट दिए हैं, मिनट दिए हैं। कभी एग्जाम में आपने देखा है कि मिनट में आपको आंसर आ रहा है, नहीं है तो सेकंड में, मीटर प्रति सेकंड में आएगा या किलोमीटर प्रति घंटे में आएगा। लेकिन यहाँ पर दूरी पूछी है, जो दूरी जो है आपको किलोमीटर में आएगी, किस में आएगी, किलोमीटर में। अच्छा अभी किस में आ रही है, ये इसमें आपको भाग देना पड़ेगा साठ का, किसका, सिक्सटी का भाग देना पड़ेगा साठ का। यहाँ पर अठारह सौ में क्या करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा यहाँ पर, ओके, जीरो से जीरो काट देंगे, छः तीन कितने अठारह, ओके अठारह और जीरो यहाँ पर तीस, यानी कि हमारी स्पीड, हमारी जो डिस्टेंस है वो कितनी हो गई है, हमारी डिस्टेंस हो गई तीस किलोमीटर। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, आप चाहें तो आप Time and work के जो है फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। ए और बी का जो अनुपात दिया है हमें पंद्रह दिया है, ओके, और ये अठारह दिया है। अच्छा ये स्पीड का रेशो दिया है हमें, अच्छा टाइम का अगर रेशो हम निकालें तो इसका उल्टा हो जाएगा, किसका, इसका उल्टा हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, ये अठारह हो जाएंगे, ओके, और यहाँ पर हो जाएगा ये पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अब इसको काट सकते हैं क्या, पाँच तीन पंद्रह, ओके, पाँच तीन तीन पंजे पंद्रह से काट दिए और तीन छः अठारह, ओके, ये हो गया। अच्छा इनका टाइम डिफ, इनका जो डिफरेंस दिया है, टाइम डिफरेंस दिया है वो बीस दिया है, और यहाँ पर जो टाइम डिफरेंस है वो है एक, क्या है, एक है, क्या एक है, और यहाँ पर हमें एक बराबर किस किसके है, बीस के है, एक बराबर किसका है, बीस का है, ओके, याद रखेंगे। अच्छा अगर हमें डिस्टेंस निकालनी होती है उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है, क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। अब जिसमें इसमें से एक कोई सा भी उठा लीजिए स्पीड इंटू टाइम वाला, यानी एक किसी का भी जो है हमें, हाँ दोनों व्यक्ति दौड़ेंगे तो उतने ही, उतना ही, उतना ही मीटर किलोमीटर दौड़ेंगे, ए जितना दौड़ेगा उतना भी दौड़ेगा, क्योंकि उनको तो सिर्फ रेस लगानी है, ओके, और एक दूरी तक पहुंचना है, ठीक है, तय की गई दूरी तय, तय करनी, दूरी जो है तय करनी है। तो डिस्टेंस अगर हमें निकालनी है तो स्पीड मान लीजिए, अगर हम जो है किसी की भी ले लीजिए, आप जो है किसकी ले लीजिए, ए आप जो है बी की ले लीजिए, ये वाली ले लीजिए, चाहे ये वाली ले लीजिए, चाहे इसकी ले लीजिएगा, ठीक है, एक ही ले लीजिए। अगर हमने ये लिया तो देखिए स्पीड कितनी है, पंद्रह ए की, ठीक है, टाइम कितना लग रहा है भाई, टाइम इसको देखिए यहाँ पर इसका इंटू करेंगे किसके साथ में, बीस का छः में, बीस का करेंगे छः में इंटू, ठीक है, बीस का इंटू कर दीजिए छः में, तो वैसे भी एक सौ बीस कितना आएगा, एक सौ बीस आ जाएगा, एक सौ बीस इंटू आपका कितना पंद्रह, फिर से आपका कितना आएगा अठारह सौ ही आ जाएगा, अठारह सौ आपका बटे में आपको कितना सिक्सटी रख देना है, जीरो से जीरो काट देना है, छः तीन अठारह, तीस किलोमीटर फिर से आपका आ जाएगा, ओके। तो आप दोनों तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन दिया एक समुच्चय दो सौ तेईस, दो सौ पचहत्तर, दो सौ छियासठ, दो सौ बानवे, तीन सौ संतानवे और चार सौ छियासठ से कितने तीन विभिन्न संख्याएं वाले उपसमुच्चय का चयन किया जा सकता है जिसमें उनका योगफल सम हो। योगफल क्या हो, सम हो। आपको संख्याएं दी हैं ये वाली और आपसे पूछा है कितनी ऐसी जो है संख्या बनाई जा सकती हैं। ओके, तीन अंकों की संख्या बनाई जा सकती हैं, तीन विभिन्न संख्याओं वाले समुच्चय बनाना है, उपसमुच्चय बनाना है जो कि हमेशा कैसे हो, इसका योगफल क्या हो, सम हो। अब एक चीज़ बताइए, सम मतलब क्या होता है। एक तो देखिए अगर मैं सम कैसे आता है, सम प्लस सम से एक तो सम आता है, ठीक है, सम आएगा आपके पास, सम प्लस सम से आपको सम मिलेगा, ठीक है। एक मिलेगा आपको विषम प्लस विषम से, ठीक है, विषम प्लस विषम से सम मिलेगा, ठीक है, ये मिलेगा आपको, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, है ना, इस प्रकार मिलेगा। और एक और आप इस प्रकार आपको ये है, इस प्रकार जो है मिलता है, ठीक है, विषम प्लस विषम, ओके, और विषम प्लस विषम और ये सम, ठीक है, ये मैं सम भी कर दूँ, है ना, विषम प्लस विषम इसमें सम कर दूँ, तो इस प्रकार से आपको जो है सम मिल सकता है। जैसे मैं बात करूँ अगर, अगर जैसे मान लीजिए सम मतलब दो इन दो प्लस दो, ठीक है, या दो प्लस दो, तीन तीन विभिन्न अंक लेने हैं ना, तो मैंने ऐसे ले लिया तो ये छः बनाता है। अगर वन प्लस वन, ओके, ये वन अगर मैं कर दूं, यहाँ पर विषम विषम कर दूंगा तो ये भी तीन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर मैं सम कर दूं तो क्या आ जाएगा, ये भी सम आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ये भी सम आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार हम बना सकते हैं, ठीक है। अब देखिए संख्या हम क्या ले लेते हैं, पहले हम दो दो है, दो, क्या ले लेते हैं, दो विषम संख्या ले लेते हैं। विषम संख्या कौन कौन सी ले लेते हैं, एक दो सौ तेईस ले लेते हैं, ओके, और एक ले लेते हैं दो सौ पचहत्तर, ठीक है, दो संख्या ले लेती। अब इनसे कितनी संख्या बन सकती हैं देखिएगा, सम, ओके, इनसे हम सम संख्या बनाते हैं, ठीक है, कितनी विषम, ओके, सम संख्या बन सकती हैं। इसको प्लस करेंगे, तीन को प्लस करेंगे और पाँच को प्लस करेंगे तो क्या बनेगा, सम बनेगा। तीन को और पाँच को प्लस करेंगे सम बनेगा। इसके साथ में एक सम संख्या ले लीजिए, मैंने एक सम संख्या ले ली दो सौ छियासठ, ओके। अच्छा, इन दोनों में एक कर लिए, फिर मैंने एक और, एक और सम संख्या ली दो सौ बानवे, ठीक है, ओके, और फिर ले ली दो सौ, ओके, चार सौ छियासठ। तो ये हमारी तीन संख्या बन गई। इन दो संख्याओं से तीन संख्या बन गई। इन दो संख्याएं एक पाँच और तीन आठ, और इसमें मिलाएंगे तो ये आपका सम मिलेगा, बानवे से सम मिलेगा, छः से सम मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा। अब हम क्या करते हैं, तेईस को क्या करते हैं, तेईस को छोड़ते हैं, ओके, तेईस, और यहाँ पर हम दो सौ तेईस को ले, ओके, दो सौ तेईस ही लेते हैं, और एक ले लेते हैं हम कितना, दो तीन सौ संतानवे, क्या ले लेते हैं, तीन सौ संतानवे। अब इससे हम संख्या बनाते हैं, ठीक है, क्या करते हैं हम इनसे संख्या बनाते हैं, ठीक है, इससे संख्या बना के देखते हैं, इससे संख्या कौन कौन सी बन सकती है हमारी सम, ठीक है, इनसे सम संख्या बनाते हैं तो इससे सम संख्या वही बन जाएगी जिसमें सम जोड़ दीजिएगा। एक तो हम जोड़ देते हैं सम इसमें दो सौ छियासठ, ठीक है, दो सौ छियासठ जोड़ दिए हमने इसमें, ठीक है, इसमें जोड़ दिए हमने दो सौ बानवे, ठीक है, तो भी सम मिलेगा। इसमें जोड़ दिए चार सौ छियासठ तो भी सम मिलेगा, ठीक है।
अब हमारे पास तेईस का सब हो गया, सैंतीस का हो गया और संतानवे का हो गया, ओके, ये हो गया हमारे पास। अब हम क्या करते हैं, एक तो दो सौ पचहत्तर लेते हैं, ठीक है, और एक लेते हैं हम दो तीन सौ संतानवे, ठीक है, इनसे भी तीन सौ संतानवे, ठीक है, संतानवे, ठीक है, इससे भी हम क्या कर सकते हैं, सम संख्या बना सकते हैं। इससे भी सम संख्या कैसे बनेगी देखिएगा, ठीक है, इससे भी सम संख्या बनाएंगे हम, एक तो मिलेगी दो सौ छियासठ, ठीक है, दो सौ छियासठ को प्लस करेंगे, सम को विषम विषम में सम प्लस करेंगे तो सम ही आएगा, फिर एक प्लस करेंगे दो सौ बानवे, ठीक है, और एक हम प्लस करेंगे चार सौ छियासठ, तो संख्याएं कितनी हो गई, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, यानी कि तीन तीन छः नौ हमारे पास संख्याएं मिल गई हैं। अब एक लास्ट संख्या देखिएगा, अगर हम सभी सम संख्या को मिला दें, दो सौ छियासठ को मिला दें, ठीक है, दो सौ बानवे को मिला दें, ठीक है, और चार सौ छियासठ को मिला दें, तो अभी हमें क्या मिलेगी, सम ही संख्या मिलेगी। तो इनसे एक सम संख्या मिलेगी, इनसे नौ सम संख्या मिल गई, हमारे पास टोटल कितनी सम संख्या मिल जाएंगी, दस सम संख्याएं मिल जाएंगी, जो कि ऑप्शन कहाँ पर दिया है, डी में दिया है, फोर्थ में दिया है, आंसर आएगा आपका फोर्थ। ओके, चलिए टेन आएगा। अगला क्वेश्चन दिया है आपको, ये बताना है क्वेश्चन क्या है, वन बाई टू दिया है आपको, ठीक है, इसके ऊपर पावर दी है थ्री की, ओके, और आपको फिर से एक और पावर दी है सबके ऊपर फोर की। तो आप देखेंगे अगर आप इस वाले जो है आप इसको घटाएंगे, इसलिए थ्री लगा था और यहाँ पर इसको हटाएंगे तो ये कितना जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। ओके, तो वन अपॉन टू इसका, इसकी जो पावर है वो हो जाएगी ट्वेल्व। ओके, कितनी हो जाएगी, पावर हो जाएगी ट्वेल्व, ठीक है, इसकी पावर ट्वेल्व, अगर वन की पावर ट्वेल्व करेंगे तो कोई मतलब नहीं है। अगर वन के पास अगर आप टू की पावर क्या करेंगे, टू की पावर को ट्वेल्व करेंगे तो देखिएगा आंसर यहाँ पर दिया है क्या, इस प्रकार का आंसर जो है ऑप्शन में दिया है कि बिल्कुल यहाँ पर हम देख लेते हैं, वन की पावर ट्वेल्व दिया है, ठीक है, तो टू की पावर ट्वेल्व दिया है, बिल्कुल दिया है, ये दिया है। Okay, answer number four is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन दिया है आपको, देखिएगा ये दिया है आपको पॉइंट टू सेवन का स्क्वायर, पॉइंट टू थ्री का स्क्वायर। ओके, अब देखिए यहाँ पर एक फॉर्मूला लग रहा है, A square minus B square बराबर क्या होता है, ए माइनस बी, ओके, और ए प्लस बी, ठीक है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, यहाँ पर जो है इसका जो है क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा पहले ए माइनस बी कर लें, ट्वेंटी सेवन में से अगर आप घटाएंगे, कितने घटाएंगे, ट्वेंटी थ्री घटाएंगे, ठीक है, घटा दीजिए, पॉइंट में है तो वैसे भी आपका कितना आएगा, पॉइंट कितना आएगा, फोर आएगा, ठीक है, कितना आएगा आपका, पॉइंट फोर आएगा, ठीक है, पॉइंट फोर, सॉरी यहाँ पर जो है जीरो, यहाँ पर आएगा आपका कितना आएगा, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आएगा फोर, ओके, यहाँ पर जीरो, तो ये आ गया, ओके, ये आ गया पॉइंट जीरो फोर आएगा। इन दोनों को प्लस करेंगे ट्वेंटी सेवन और थ्री, ओके ट्वेंटी थ्री को आप प्लस करेंगे, वे भी पॉइंट में ही है आंसर याद रखिएगा, तो ये जीरो हो गया, ये हो गया फाइव, तो पॉइंट फाइव, ओके, इन दोनों का इंटू करना, ए इंटू, क्योंकि ये हमने माइनस कर लिया, तो इसमें से हमें मिलेगा क्या, हमें मिलेगा एक तो ध्यान रखिए पाँच चौक बीस हो गया, तो ये बीस हो गया, एक दो तीन चार, चार के बाद एक दो तीन और ये चार यहाँ पर जो है पॉइंट है, ठीक है, ओके, ये वाला पॉइंट है, ये देखिएगा, ओके, एक, एक के बाद पॉइंट यहाँ पर एक दो तीन के बाद पॉइंट है, एक दो तीन के बाद पॉइंट है, तो point zero two zero, okay, point zero two zero, तो यहाँ पर ये दिया है जीरो का कोई मतलब नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वाले को हटा दीजिए, ओके, तो आपका पॉइंट जीरो टू आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन दिया है अठारह अट्ठाईस बारह पैंतीस बाईस जो है इसको क्या करना है, एवरेज बनाना है। बहुत ही सिंपल है, अठारह और आपका बारह कितना हो गया, सौ हो गया, ठीक है। बाईस और आपका अठारह कितना हो गया, एक तो यहाँ पर मिला दीजिएगा, बीस बीस चालीस हो गया, ठीक है, चालीस और यहाँ पर पैंतीस है, ठीक है। पाँच आ गया हमारा, सात आ गया हमारा, एक आ गया, पाँच में इंटू करेंगे पाँच, पाँच थे पंद्रह, ओके, और यहाँ पर पचम पच्चीस, ठीक है, पचम पच्चीस, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया thirty five, option number four, okay. चलिए आगे दिया है क्वेश्चन, देखिए एंगल दिया है हमें, क्या दिया है, इसके बर एक एंगल आपको निकालना है, हमें ए एंगल निकालना, बाकी हमें एंगल्स दिए हुए वो भी निकाल सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को आप तो चाहे तो ट्रायंगल के रूल से निकाल सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना एक सौ अस्सी होता है, या फिर आप लीनियर पेयर एंगल से, लीनियर पेयर एंगल से जैसे मान लीजिए ये सौ है तो यहाँ पर जो लीनियर पेयर होगा वो एक लाइन पर बना हुआ कोण कितना एक सौ अस्सी होता है, तो ये अस्सी होगा। इस आ, इस फॉर्मेट से ही बना सकते हैं, आप चाहें तो ट्राइंगल से ही बना सकते हैं, ओके। मैं ट्राइंगल से बना के देखता हूँ, देखिए ट्राइंगल से बनता है क्या। जैसे मान लीजिए कि आपको ये वाला एंगल दिया है, ओके ओके, ये वाला एंगल दिया है आपको और आपको ये वाला एंगल दिया है, तो मेरे पास ये वाला दो, ये वाला एंगल ले लेता हूँ मैं, ठीक है, ये वाला एंगल मैंने ले लिया, ठीक है। तो देखिएगा ये वाला एंगल जब मैंने ले लिया तो ये सौ है और ये चालीस है, ये सौ है और ये कितना है, चालीस है। अगर सौ और चालीस कितना, एक सौ चालीस हो गया, ठीक है। और हमारा प्लस हमें पता नहीं है एक और क्या है, ठीक है, ये किसके बराबर होगा, एक सौ अस्सी के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम कितना प्लस कर दें, चालीस प्लस कर दें तो होगा, यानी कि ये वाला जो एंगल है वो कितना होगा, फोर्टी होगा, कितना होगा, फोर्टी हो गया, ठीक है। अभी हमने ये दोनों एंगल ये दोनों इस वाला लिया था। अब अगर हम बात बात करें ये वाला ले लेते हैं हम, ठीक है, ये पूरा ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है, और ये वाला ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला ले लेते हैं। यहाँ पर हमें चालीस मिल गया था, ठीक है, यहाँ पर कितना है, पहले से दिया है आपको कितना, एक सौ दस, चालीस प्लस एक सौ दस और बराबर किसके, ओके मुझे नहीं पता ये वाला थर्ड वाला क्या है और ये किसके बराबर होता है, एक सौ अस्सी के बराबर होता है। तो यहाँ पर कितना प्लस करना है, तो ये कितना हो गया, एक सौ पचास हो गया, ठीक है, एक सौ पचास, हमें एक सौ, एक सौ अस्सी करना है तो प्लस कितना पड़ना करना पड़ेगा, तीस करना पड़ेगा। तो ये जो आपका एंगल है वो थर्टी आ गया, कितना आ गया, थर्टी आ गया, ओके, कितना आ गया, थर्टी आ गया। एक तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं, आंसर क्या है, थर्टी है, ठीक है। एक इस प्रकार से भी कर सकते हैं कि आपको पता है लीनियर पेयर जो है एंगल है वो किस प्रकार से आपको निकालना है। देखिए जैसे मान लीजिएगा ये आपको कितना दिया है, ये दिया है आपको हंड्रेड, ये दिया है पूरा हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पर कितना होना चाहिए, हंड्रेड है तो एक सौ अस्सी है तो हंड्रेड कितना आएगा यहाँ पर, ओके सत्तर आएगा, ठीक है। जब ये सत्तर आ गया, ये कितना है भाई, यहाँ पर चालीस है, ओके ये पूरा ट्राइंगल ले लीजिए ये वाला, ठीक है, ये कितना सत्तर, यहाँ पर कितना है भाई चालीस, सत्तर चालीस कितना हो गया आपका, और एक सौ दस हो गया, एक सौ दस यहाँ पर एक सौ दस हो गया, और यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर कितना आएगा, ये एक सौ दस हो गया। अगर हमें एक सौ अस्सी करना है तो यहाँ पर कितना आएगा भाई, हम सत्तर मिला लेते हैं यहाँ पर, तो ये सत्तर, ये भी सत्तर हो गया, और यहाँ पर सत्तर है, अगर लीनियर पेयर एंगल से बात करें यहाँ पर सत्तर है ये वाला अंदर, तो यहाँ पर कितना होना चाहिए, यहाँ पर सत्तर है तो ये कितना होना चाहिए, आपको इस प्रकार से निकाल सकते हैं, बहुत सारे एंगल भी आप निकाल सकते हैं लीनियर पेयर से, आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बाकी आप ट्रायंगल से भी कर सकते हैं। ओके, तो ये कितना आएगा, ये भी आपका कितना आएगा, 110 आएगा। अच्छा ये 110 आएगा तो अंदर कितना आएगा, ये भी 70 आएगा। ओके, ये 70 आ गया और यहाँ पर कितना आएगा, ओके यहाँ पर जो है हमारा 100 आ गया, ये, ये कितना आएगा, ये 80 आएगा। ओके, तो आप लगा लीजिए 100 70 100 और यहाँ पर 70 कितना, ये हो गया 150। और हमें यहाँ पर चाहिए ट्राइंगल के रूल से तो ये आएगा 30। ओके, ये भी 30 आ गया, तो इस प्रकार से भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओके, आगे अगला क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन दिया eight five five six three को 4 से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। तो देखिए एक तो या तो आप जो है eight five five six three में जो है 4 का भाग लगा दीजिए, या फिर 4 का भाग आप इतना बड़े में लगाएं उससे बढ़िया है। देखिए जो 4 की विभाज्यता का रूल है, ओके, 4 की जो डिविजिबिलिटी का रूल है वो है आपकी जो आखिरी दो संख्याएं हैं, ओके, नंबर की जो आखिरी दो संख्या है उसमें भाग लगा दीजिए, ये 4 का रूल है। ओके, 8 की विभाज्यता का रूल पूछ लिया जाए अगर आपसे, तो इसी में 8 की जो मैं बता देता हूँ आपका 8 का जो इसमें आपका 8 की विभाज्यता का रूल है, अगर इसमें 4 का जा रहा है तो ये 4 का विभाज्यता का रूल है, इसमें 8 का जा रहा है भाग तो ये 8 का विभाज्यता का रूल है। ओके, बाकी 2 का तीन, 2 का पता ही होगा, 3 का सभी को जोड़ के आना चाहिए, 9 का मैंने बताया, 9 का भी सभी को जोड़ के, 11 का अल्टरनेट पे जोड़ते हैं। ओके, अल्टरनेट पे जोड़ के जो है क्या करते हैं, घटा देते हैं। ओके, ये आपको मैंने पहले बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा 4 से काटेंगे, 4 एकम 4, ठीक है, बचेगा कितना बचेगा 2, 4, ओके चार पंजे बीस, कितना चार पंजे बीस, तो कितना बच रहा है ये 23 था तो 3 बच रहा है, यहाँ पर कितना बच रहा है 3, तो शेषफल हमारा कितना बचा है 3 बच रहा है। बाकी आप कैसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओके, अगले क्वेश्चन स्क्रीन पर दिया हुआ आपको, यदि नाइन, यदि नाइन्टी टू इंटू सिक्सटीन बराबर वन फोर सेवन टू है तो आपको बताना zero point zero nine two into zero point zero four into zero point zero four क्या है। ओके, ये बताना है। अब एक चीज़ बताइएगा मुझे, ये चार सौ सोलह क्या है, चार सौ सोलह यही है, यहाँ पर इन दोनों का ही है। ओके, और इसका आंसर दिया वन फोर सेवन टू और ये आपको नाइन टू दिया है तो ये नाइन टू यहाँ पर दिया ही हुआ है। ओके, तो आप ये देख लीजिएगा, इसमें काउंट कर लीजिएगा, पहले तो वन फोर सेवन टू ही आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, वन फोर सेवन आएगा ही आएगा, वन फोर सेवन टू ही आएगा। अब पॉइंट कितने के बाद है, अब पॉइंट आप गिन लीजिएगा, इससे क्या आपको मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ेगा, एक दो तीन चार, ओके पाँच छः सात, ओके सात अंक आएंगे, सात अंक के बाद पॉइंट आएगा, एक हो गया हमारा, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच छः सात, उसके बाद पॉइंट, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो, देखिए पॉइंट जीरो जीरो जीरो, तीन बार जीरो आएगा, फिर उसके बाद चौदह बहत्तर आएगा, तीन बार जीरो आएगा, उसका चौदह बहत्तर आएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड दिया है, यही हमारा आंसर है। तो ये मल्टीप्लाई ना कर कर आपको क्या करना है, इसी प्रकार क्वेश्चन करने हैं एग्जाम। ओके, जल्दी से जल्दी हो जाए। अगला क्वेश्चन दिया है आपको, देखिए ये दिया है एक आपको आपको जो है समीकरण दिया है इसका x square minus six x plus four, आपको दिया है एक्स की वैल्यू दी है अंडर रूट माइनस वन आप अपॉन में वन प्लस ये दिया है। तो पहले एक्स की वैल्यू निकाल लीजिएगा, अंडर रूट से टू माइनस वन, ओके ये दिया है, इसके बाद नीचे दिया है ये टू प्लस में दिया है, ओके। अब एक काम करिए, हर का जो है जो है परिमेयकरण कर लीजिएगा, ये अगर प्लस में है तो ये माइनस में हो जाएगा, ठीक है, और माइनस में होता है तो ये प्लस में जाता है, ये वाले जो वैल्यू है, ठीक है, ओके ये माइनस में हो गई। अच्छा यहाँ से हमें एक फॉर्मूला मिल रहा है, ये वाला जो है हम दिन को देखेंगे तो ये जो हो गया हमारा अंडर रूट का माइनस वन अपॉन का क्या होगा स्क्वायर हो गया, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा अंडर रूट टू का होल स्क्वायर स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ये हमें ऊपर मिल गया। अगर इन दोनों का स्क्वायर करेंगे तो हमें ऑलरेडी क्या है वन मिल जाएगा, क्योंकि ये टू में से वन घट जाएगा, और यहाँ पर करेंगे तो ये टू आएगा, ओके प्लस स्क्वायर वन आएगा और माइनस का टू अंडर रूट टू आएगा, ठीक है। तो यहाँ से कितना मिल गया three minus three minus two under root two. तो हमारे पास x की वैल्यू कितनी आ गई है, x की वैल्यू आ गई है three minus two under root two, ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई है, ठीक है, ओके। हमें इसके बराबर करना है, ओके। तो हम क्या करेंगे, इस x, x के बाद जो है हम इसको यहाँ पर ले आएंगे और यहाँ पर minus two under root two है, ऐसे का ऐसा है हमारे पास। हम दोनों को क्या कर देंगे, स्क्वायर कर दीजिएगा, क्योंकि हमें ये चाहिए, ये इस वाली वैल्यू चाहिए, ओके <coughs> सॉरी ये वैल्यू चाहिए हमें। तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ओके माइनस सिक्स एक्स हमें मिल गया, ठीक है, और प्लस का नाइन मिल गया, ठीक है। बराबर में कितना स्क्वायर स्क्वायर करेंगे चार और ये इंटू टू, यानी कि मैंने इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ, एट लिख देता हूँ इसको, ये एट हो गया। अब देखिए यहाँ पर नाइन है और यहाँ पर कितना है, यहाँ पर फोर है, ये फोर है, ठीक है, ये फोर है, यहाँ पर नाइन है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं फोर और नाइन। अब हमें क्या बनाना है, इसको प्लस फोर बनाना है, ठीक है, क्या बनाना है, प्लस फोर बनाना है। हमारे पास नाइन है तो नाइन को हम कैसे लिखते हैं, प्लस फोर फाइव यहाँ पर लिख सकते हैं, और प्लस का सिक्स एक्स हमारे पास ये माइनस का चल ही रहा है एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये चल ही रहा है हमारे पास, ठीक है। इस फाइव को कहाँ ले जाते हैं, इधर ले जाते हैं तो माइनस का हो जाएगा, ओके, ये क्या जाएगा यहाँ पर थ्री आ जाएगा, क्या जाएगा भैया थ्री, यानी कि ये फाइव यहाँ से हट जाएगा, ओके, फाइव यहाँ से हमारे हम जो है हटा देंगे, यहाँ पर कितना आंसर आएगा बराबर में हमारे पास बराबर थ्री आएगा, ओके। तो ये बराबर थ्री आएगा और थ्री जो है प्लस का है, ऑप्शन नंबर फोर में दिया हुआ है, क्या दिया है फोर दिया है, ओके, ये दिया है four, option number third, okay, option number fourth और आंसर आएगा थर्ड, ओके थ्री। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, एक परीक्षा में प्रत्येक सही उत्तर का मूल्य चार अंक है, प्रत्येक गलत उत्तर पर विद्यार्थी एक अंक गवा देता है। परीक्षा में कुल पचहत्तर प्रश्न है और विद्यार्थी उन सभी का उत्तर देता है।
निम्न में से कौन सा एक अंक विद्यार्थी प्राप्त नहीं कर सकता। देखिए यहाँ पर जो हमें यहाँ तो ये बोला है कि जो है विद्यार्थी कितने हैं, कितने अंक प्राप्त कर रहे हैं, ओके, ये नहीं बोला है। बोला ये है कि चार कि एक विद्यार्थी अगर एक सही उत्तर देता है तो चार अंक उसे मिल जाते हैं, और अगर वो गलत देता है, क्या करता है, अगर वो गलत उत्तर देता है तो उसका एक अंक कट जाता है। और टोटल जो पिछहत्तर अंक, टोटल जो क्वेश्चन है वो पिछहत्तर है। कितने हैं टोटल जो क्वेश्चन है वो हमारे पास पचहत्तर है। तो हम क्या कर सकते हैं, टोटल जो हमारे पास क्वेश्चन है अगर वो अगर हम पूरे के पूरे सही लगाते हैं, मैं मानता हूँ अगर मैं पूरे के पूरे सही लगाता हूँ तो वो एक्स नंबर मुझे एक्स सही क्वेश्चन लगाता हूँ, ओके, सही क्वेश्चन क्या लगाता हूँ, एक्स लगाता हूँ, ओके। और अगर मैं गलत लगाऊंगा तो मैं क्या लगाऊंगा, गलत अगर मैं लगाऊंगा तो पिछहत्तर माइनस एक्स में क्वेश्चन लगाऊंगा, ये गलत होंगे, ठीक है, ये सही होंगे, ये वाले गलत होंगे। तो सही वाले अगर होंगे तो मुझे इंटू में चार मिल जाएंगे, और गलत होंगे तो माइनस में वन मिल जाएगा, मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा। तो हमारे पास जो इक्वेशन बन जाएगी वो हो जाएगी four x, okay, four x plus का seven seventy five minus one minus x और आपका इंटू में ये वन माइनस का आ रहा है, ठीक है, वन माइनस का है। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाएगी भाई, इक्वेशन हमारे पास कुछ इस प्रकार की बन जाएगी। फोर एक्स तो हमारे पास हो ही गया है, ठीक है। अब ये प्लस का दिया हुआ है यहाँ पर और इसका मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस का वन में, तो माइनस का सेवेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, सेवेंटी फाइव, और ये माइनस माइनस ओके ये प्लस हो जाएगा एक्स, ठीक है। तो फाइव एक्स बराबर कितना है, five x minus seventy five हो गया, ओके। मैं फाइव को बाहर ले लेता हूँ, एक्स यहाँ पर आ गया, ओके, तो यहाँ पर कितना आएगा, फिफ्टीन आएगा। तो आप एक इक्वेशन देख सकते हैं कि मैं x की वैल्यू पर कुछ भी रखूँ, सही क्वेश्चन कितने भी रखूँ, कुछ भी रखूँ यहाँ पर, तो मेरे पास जैसे मान लीजिए मैं x की वैल्यू पर अगर दस रखता हूँ, ओके, यहाँ पर दस रखता हूँ, या मैं मान लेता हूँ यहाँ पर बीस रख देता हूँ, ठीक है, बीस रख देता हूँ, मान लीजिए बीस रख देता हूँ, तो बचेगा पाँच, और पाँच इंटू पाँच कितना आएगा, पच्चीस आएगा। यानी कि ये बाहर वाला जो पाँच दिया है वो हमेशा पाँच का क्या होगा, भाग होगा, यानी विभाज्य होगा। यानी कि ये अगर मैं कोई भी अंक लेकर आऊँगा इसमें से तो पाँच से क्या होगा, कटेगा, कहाँ होगा, पाँच से कटेगा। तो ऐसी कितनी संख्या है इसमें जो पाँच से कटेंगी, पच्चीस है, दो सौ पच्चीस है, दो सौ पचहत्तर है। कटेगी कौन सी नहीं, दो सौ छिहत्तर नहीं कटेगी। अगर ये कट नहीं रही इसका मतलब ये अंक हमारा आ ही नहीं सकता, ये हमारे नंबर आ ही नहीं सकते। तो आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर वन, ओके। चलिए आगे अगला क्वेश्चन है, नौ संख्याओं का औसत पचहत्तर है, जब उन्हें बढ़ने बढ़ते क्रम में लगाया जाता है तो प्रथम पांच संख्याओं का औसत साठ है, अंतिम पांच संख्याओं का औसत जो है नब्बे है। मध्य पद आपको निकालना है। देखिए एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, अगर मैं आपको ये एक संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ इस प्रकार की संख्याएं दे दूं, तीन संख्या इधर है और तीन संख्या इधर है, तो बीच में क्या है, पाँच हो रहा है। तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा क्या होता है हमारा जो एवरेज होता है, यही हमारा एवरेज होता है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर नौ संख्याएं दी हैं और यहाँ पर देख लीजिएगा पचहत्तर इसका एवरेज है। आपको मैंने एक बेसिक रूल समझाया है, लेकिन आगे और भी अच्छा चीज़ आपको बताऊंगा आगे, ओके। तो आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल, अगर आपको पद निकालना है, कितने अंक हैं, कितने पद हैं, तो आपको एवरेज कितना दिया है, टोटल एवरेज दिया है पचहत्तर, कितना दिया है, टोटल एवरेज दिया आपको पचहत्तर, ओके। और अगर हम देखेंगे संख्याएं कितनी कितनी आगे पीछे हो रही हैं, प्रथम पांच संख्याएं और आखिरी पांच संख्याएं, तो ये पांच संख्याएं दी हैं, ऐसे कभी ऐसा भी कभी भी नहीं दिया होगा प्रथम पांच संख्याएं लास्ट छः संख्या, ऐसा नहीं दिया होगा, प्रथम पांच संख्याएं तो आखिरी पांच संख्याएं दी होंगी, ओके, इस प्रकार से दिया होगा। तो पांच संख्या दी तो पाँच का हमने यहाँ पर लिख लिया, ठीक है, प्लस, ओके। अब याद रखेंगे जो हमारा आ, कितना है, हमारा जो औसत, जो प्रथम पांच संख्या है उनका औसत कितना है, साठ है, ओके। और हमारा जो मेन जो औसत है वो है पचहत्तर, ठीक है, ओके, ये है। और अगर हम बात करें, और यहाँ एक और चीज़ हम इसका मल्टी इंटू करेंगे, अगर हम बात करें फिर से, अगर हम बात करें तो हमारा जो आखिरी पांच संख्या उनका औसत कितना है, नब्बे है, और जो मेन औसत है वो है पचहत्तर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये हमारा पाँच का इंटू, इसमें से बाहर निकालेंगे तो माइनस का फिफ्टीन बाहर निकलेगा, इसमें से बाहर निकालेंगे तो प्लस का फिफ्टीन निकलेगा, ठीक है। इससे इसको काट दीजिए, क्या होगा, ज़ीरो मिलेगा, और आपका मल्टीप्लाई हो रहा है इसका प्लस आपका फाइव का, ओके, और यहाँ पर सेवेंटी फाइव आपके पास है ही, ठीक है। तो इसका इसमें इंटू करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा, और तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, प्लस का सेवेंटी फाइव, यानी कि हमारा आंसर आएगा सेवेंटी फाइव। एवरेज क्या आएगा, सेवेंटी फाइव आएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा, ओके। एक तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं, और चाहें तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ओके। इसका जो है नाइन का इंटू करेगा सेवेंटी फाइव में, ओके, जो भी आंसर आएगा वो यहाँ पर लिख दीजिएगा। फिर आप जो है सिक्स का इंटू कर, साठ का इंटू करेंगे पाँच में, ठीक है, और फिर आप इंटू करेंगे इसका जो है आपका नब्बे का इंटू करेंगे आप पाँच में, ठीक है, इंटू करेंगे, इन दोनों को माइनस कर लीजिएगा। इन दोनों को माइनस करने के बाद आप अपॉन में टू कर लीजिएगा, ठीक है। अपॉन में टू इसलिए करना है क्योंकि इन दोनों में जो है पाँचवीं जो संख्या है एक से दो दो तीन चार और फिर पाँच से पाँच छः सात आठ नौ, तो ये पाँच जो संख्या है वो दो बार गिनी गई, इसलिए हम जो है क्या कर लेंगे, इसे पाँच का भाग लगा देंगे, तो सेवेंटी फाइव फिर भी हमारा आ जाएगा, ओके। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर ये रहा आपके लिए क्वेश्चन, यदि ए एक कार्य को बारह दिन में, बी एक कार्य को चौबीस दिन में पूर्ण कर सकते हैं, दोनों एक साथ मिलकर कितने दिन में इसको हमको पूरे करेंगे। बहुत ही सिंपल, ए की बात करें तो बारह है, बी की बात करें तो चौबीस है, ओके। एलसीएम जो आएगा ट्वेंटी फोर आएगा, ओके। यहाँ पर दो का एफिशिएंसी आएगी, यहाँ पे एक की एफिशिएंसी आएगी, टोटल काम है ट्वेंटी फोर। ए ए और बी मिलकर काम करेंगे तो तीन दिन में एक काम करेंगे, यानी कि ये है तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि आठ दिन में ये पूरा काम कर देंगे। ऑप्शन आएगा टू, ओके। चलिए आगे अगला क्वेश्चन है, एक्स बाय से दस प्रतिशत कम कम है, यानी कि x की बात करें, जैसे मान लो x जो है वो y से दस प्रतिशत कम है, यानी मान मैंने बोला कि y खुद में ही कितना है, सौ परसेंट है, कितना है, सौ परसेंट है, तो x कितना होगा इसका नब्बे परसेंट, क्या होगा, नब्बे परसेंट होगा। X इसका कितना होगा, नब्बे परसेंट। X किसका होगा, y का नब्बे परसेंट होगा। ओके, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। ओके, कम है, एवं y जो है एक सौ पच्चीस से दस प्रतिशत अधिक है। मैं बोलूँ y जो है एक सौ पच्चीस से दस प्रतिशत अधिक है, दस प्रतिशत मतलब एक जी, दस प्रतिशत अधिक ये वाला है, तो मैं इसको इससे घटा दूँ तो ग्यारह बटे दस में ये यहाँ पर रखूँगा तो आपका ये भी सही हो जाएगा। ठीक है, तो x की वैल्यू क्या है, देखिएगा x की वैल्यू मतलब x जो है बराबर है किसके, y के, किसके, y के नब्बे परसेंट के बराबर। नब्बे परसेंट का मतलब मैं डबल जीरो कर दूँ, और y क्या है, y क्या है, एक सौ पच्चीस क्या है, अधिक है, एक सौ पच्चीस मतलब एक सौ पच्चीस अधिक है, किससे अधिक है आपका, एक सौ पच्चीस अधिक है आपका, ये जो है जहाँ से बाय हटा दीजिएगा, सॉरी मैंने बाय यहाँ पर लगा दिया, बाय मतलब बाय नहीं लगाना है क्योंकि बाय की वैल्यू नहीं निकाल रहे हैं हम, एक्स की वैल्यू निकाल रहे हैं, इसके बराबर पे दिया बाय एक्स से दस प्रतिशत कम है, तो यहाँ पर नब्बे कर दीजिएगा। ओके, बटे में कितना करना है हमें, सौ करना है। ओके, और ये क्या एक सौ पच्चीस से क्या है, दस प्रतिशत अधिक है, एक सौ पच्चीस से क्या एक दस प्रतिशत अधिक है। ओके, एक सौ पच्चीस मतलब कि ये लिख दिया, और दस प्रतिशत अधिक है मतलब ग्यारह बटे दस मैंने यहाँ पर लिख दिया। ओके, काट दीजिए यहाँ से, तो जीरो से जीरो काट देंगे, दस से काटेंगे, सॉरी पाँच दूनी दस, ओके, और यहाँ पर पच्चीस आ जाएगा। ओके, पाँच दूनी दस, फिर से यहाँ पर गया पाँच आ जाएगा। ओके, इसका इंटू करेंगे तो ये आएगा आपका पचपन, और पचपन का इंटू करेंगे यहाँ पर नाइन में। ओके, पचपन का इंटू आप जब नाइन में करेंगे तो आपका का चार सौ पंचानवे। ओके, और आपको नीचे चार ही मिल गया है। ओके, चार एकम चार, ओके, चार दूनी आठ, ओके, यहाँ पर बचेगा कितना, एक, और चार तीन बारह, ठीक है, आपका आ गया वन। पहले से देखिए आंसर तो हमारा यही वाला आ गया, वन टू थ्री आ गया, आगे करने की जरूरत नहीं थी। बाकी आपको चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंजे, ओके, चार पंजे बीस, तो ये आ गया आपका ऑप्शन आ गया ये, ठीक है। तो option number four is the correct answer. ठीक है, आगे अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन दिया है छः साल बाद प्रधान की आयु उसके पिता की आयु की तीन बटे सात गुना होगी। दस वर्ष पहले प्रधान और उसके पिता की आयु का संबंध अनुपात एक अनुपात पाँच है, तो प्रधान के पिता की वर्तमान आयु क्या है। तो देखिए पहली चीज़ तो आपको ये समझना चाहिए, प्रधान की अगर बात कर बात करें प्रधान की और उसके पिता की, ठीक है, दस साल बाद की आयु की बात करते हैं पहले, तो ये अनुपात में दिए एक अनुपात हमें पाँच दिया है, ठीक है। उसके बाद कहा इस छः साल बाद यानी प्लस के छः साल की बात करें तो उनका जो अनुपात दिया है वो दिया है तीन और कितना दिया है सात दिया है। इन दोनों में डिफरेंस कितना है, दो का है, यहाँ पर भी दो का डिफरेंस है तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, डिफरेंस हमारे पास बराबर है दोनों का, ठीक है। तो ये बराबर किसके है, दस और यहाँ पर छः सोलह, सोलह साल के बराबर है, यानी एक की वैल्यू कितने बराबर, आठ के बराबर है। तो हमें निकालना क्या है, पिता की वर्तमान आयु निकालनी है। तो आप एक काम करिए, इसमें कर दिए ओके सात आठ ओके सात सात आठ छप्पन, सात आठ छप्पन आ गया। अब ये हम छः साल आगे चले गए, छः साल माइनस कर दीजिए तो कितना आएगा, पचास आ जाएगा। हमारा आंसर क्या है, फिफ्टी ईयर। क्या आएगा, फिफ्टी ईयर। ऑप्शन में कहाँ पर दिया, ऑप्शन नंबर टू में दिया फिफ्टी ईयर। ओके, ऑप्शन आएगा टू। ओके, चलिए आगे अगला क्वेश्चन आपके दिया है, क्या दिया है क्वेश्चन, क्वेश्चन दिया निम्न में से किस, निम्न में से किसमें वर्गमूल है, मतलब इसका वर्गमूल बताना है कौन सा वर्गमूल है। परिमेय अर्थात भिन्नता यानी पी वाई क्यू के रूप में और पूर्णतः पी जो है क्यू जो है क्या नहीं है, शून्य नहीं है, यानी कि क्यू जो है आपका शून्य नहीं होगा। ओके, तो आपका पी वाई क्यू में ऐसा कौन सी फॉर्म है पी वाई क्यू में नहीं ली है। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, कभी भी कोई भी चीज़ जो है, कोई वैल्यू जो है वर्गमूल होगी, क्या कोई भी वर्गमूल जो है तभी हो सकता है जब याद रखेंगे, जैसे मान लो पॉइंट ए अगर आपको लिखा है तो ये पूर्ण वर्ग नहीं होगा। क्या नहीं होगा, कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं होगा, ठीक है, ये पूर्ण वर्ग कभी हो नहीं सकता। पॉइंट ए का अगर इस लिखा है तो ये पूर्ण वर्ग नहीं होगा। ओके, अगर आपको पॉइंट ए इंटू बी लिखा है, ठीक है, यानी दो संख्याएं लिखी तो ये पूर्ण वर्ग हो सकता है। क्या हो सकता है, पूर्ण वर्ग हो सकता है, याद रखेंगे, हो सकता है। ओके, ये हो सकता है। अच्छा, पॉइंट ए बी और सी लिखा हो, ठीक है, ए बी सी लिखा हो तो ये भी पूर्ण वर्ग नहीं होगा। तो पॉइंट ए, अच्छा मैं बोलूँ पॉइंट अगर आपको क्या लिखा हो, पॉइंट ए बी सी और डी लिखा हो तो ये पॉइंट वर्ग हो सकता है। ओके, क्या होता है, पूर्ण वर्ग हो सकता है। तो देखिएगा पहले तो वन वाला तो हटा ही दीजिए, वन हटा दिए, ओके, ये भी वन हटा दीजिए, ठीक है, और तीन वाला भी हटा दीजिए, ठीक है, तीन वाला हमारे पास कितना बचेगा, या तो दो वाला बचेगा या फिर हमारे पास दो वाला बचेगा या फिर चार वाला। अब चार वाला तो है ही नहीं है, दो वाला बचेगा, तो दो वाला दिया है आपको ये वाला, तो ये होगा आपका पॉइंट जीरो थ्री का आपका ये होगा, उसका आंसर होगा, ये आंसर होगा पूर्ण वर्ग का। ओके, ऑप्शन आएगा पॉइंट जीरो नाइन। ओके, अगला क्वेश्चन दिया है, आ, एक क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन क्या दिया है, एक वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी भुजा चार एक्स है। वर्ग का मतलब क्या है, चारों भुजाएं कैसी हैं, फोर एक्स हैं। ओके, अगर इसका हम निकालेंगे क्षेत्रफल तो क्षेत्रफल था ए स्क्वायर, सभी जगह ए स्क्वायर है, एक ए है, तो चार का इंटू कर दीजिए दो बार, चार एक्स का इंटू कर दीजिए दो बार। ओके, तो चार सौ सोलह और एक्स का स्क्वायर, ठीक है, तो ये आएगा सोलह एक्स स्क्वायर, ऑप्शन आएगा आपका वन। ओके, चलिए आगे अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एक चतुर्भुज नहीं है। अच्छा, चतुर्भुज नहीं है, चतुर्भुज नहीं है भैया, देखिए पहले तो आयत की बात करें तो दोनों भुजाएं आमने सामने की बराबर, तो ये भी चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज की बात करें तो समांतर चतुर्भुज भी बिल्कुल चतुर्भुज होता है, भी चतुर्भुज है। पंचभुज की बात करें तो पंचभुज इस प्रकार का होता है, ठीक है, पंचभुज मतलब इस प्रकार का, पांच भुजाएं होंगी, तो ये चतुर्भुज नहीं है। समलंब की बात करें तो समलंब कुछ इस प्रकार का होता है, ये भी चतुर्भुज है। ओके, ये भी चतुर्भुज है। ओके, चार भुजाएं हैं, तो बाकी हमारा कौन सा नहीं है, पेंटागन नहीं है, ऑलरेडी लिखा है पेंटागन। ओके, तो पेंटागन नहीं है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, ये पॉली, ओके सारे पॉलीगन, अगर आपसे पूछे पता कि पॉलीगन इनमें से कौन सा है, तो ये सारे के सारे पॉलीगन है, क्योंकि पॉलीगन सबसे छोटा पॉलीगन ट्राइंगल होता है, तीन, जिसकी भुजाएं जो है तीन, तीन या तीन से ज़्यादा होती हैं वो पॉलीगन होता है। ओके, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है टू एम की, टू की पावर एम इंटू टू की पावर एन। ओके, तो टू की पावर एम इंटू टू की पावर एन है, जब बे, जब बेस क्या हो समान हो और उनकी जो पावर हो वो क्या पावर हो लिखी हो तो पावर क्या होती है प्लस हो जाती हैं, टू की power M A plus N ये हो जाएगा आपके पास। अगर यहीं पर ये लिखा होता टू की पावर एम और टू की पावर एन, यहीं पर ये लिखा होता तो आपका आंसर पता है क्या होता, आपका आंसर होता ये वाला, ये वाला एन, ठीक है, ये वाला आंसर आता आपका, ठीक है। ये इस प्रकार के आंसर आते हैं, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो हमारे पास अभी क्या है प्लस में है तो प्लस में ही हम लगाएंगे ऑप्शन नंबर थर्ड में। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया हमारे पास क्या, नीचे दिए गए एक समीकरण में निम्न में से कौन सा एक गुणधर्म प्रयुक्त होता है। अच्छा, हमारे पास जो है, हमारे पास जो फॉर्म, हमारे पास एक जो है, हमारे पास क्या दिया है, एक इक्वेशन दी eight x plus five, okay, यहाँ पर फिर से दिया आपको एट एक्स प्लस फोर्टी ये दिया है। तो ये जो चीज़ है वो डिस्ट्रीब्यूटिव मेथड है। कौन सा डिस्ट्रीब्यूटिव? डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब कि चीज़ों को बांट देना। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूटिव मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार हम यूज़ भी करते हैं, बहुत बार हम लोग ही यूज़ करते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव मेथड। ओके, मैक्सिमम क्या एग्जाम में ये चलता है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव मेथड में क्या होता है कि आपको ए जो है और ए और बी को हम जो है क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। ओके, क्या कर लेते हैं, ए और बी को हम क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। तो ये तो हो गया डिस्ट्रीब्यूटिव। अच्छा, बाकी के मैं आपको बता देता हूँ, बाकी के क्या, अगर हम बात करें क्या सहचार्य गुणधर्म, क्या बताते हैं सहचार्य गुणधर्म। सहचार्य गुणधर्म में क्या होता है, ए जी है, ओके, ए इंटू बी है, ओके, और आपका सी है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं आपको ए इंटू बी और आपका सी क्या है बाहर लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। ये आपका एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होता है। ओके, ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होता है। अच्छा, हमारे पास अगर हम बात करें कम्युनि कम्यूटेटिव यानी कि क्रम विनिमय, क्रम विनिमय गुणधर्म जो है क्या होता है, क्रम विनिमय गुणधर्म होता है ए इंटू बी लिख सकता हूँ मैं, या फिर बी इंटू ए लिख सकता हूँ मैं, ये लिख सकता हूँ, दोनों के बराबर ही होगा आंसर, ये भी होगा। अच्छा, सर्व सर्वसमता यानी सर्वसमता यानी आइडेंटिटी प्रॉपर्टी जो है मैं कैसे लिखता हूँ, आइडेंटिटी प्रॉपर्टी मतलब ए का इंटू वन मैं कर सकता हूँ, ठीक है, और मैं कर सकता हूँ ए का वन, ओके, बी का इंटू जो है किसमें करता हूँ, सॉरी ए का इंटू मतलब अगर वन का इंटू मैं जो ए में कर दूँ, जैसे मान लीजिए ए कुछ भी है, ए मान लीजिए कुछ भी है, मैं इसमें दो का इंटू कर रहा हूँ और दो में ए का इंटू कर रहा हूँ, तो आंसर क्या आएगा मेरा, वही आएगा। ओके, तो ये आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होती है। बाकी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी मैंने बताई दिया है। ओके, चले अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखिएगा, काव्या और केन की आयु के बीच दो वर्ष का अंतर है। काव्या कृष्ण की आयु का एक बटे चार है, केन कृष्णा की आयु का एक बटे पाँच है, तो केन की आयु निकालिएगा, ठीक है भैया। तो इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बता देता हूँ आपको। काव्या, ठीक है, काव्या हो गई हमारी, ओके, काव्या हो गई हमारे पास, ओके, फिर हो गई कृष्णा हो गई हमारे पास, कृष्णा लिख देता हूँ, ठीक है, कृष्णा है, और हमारी ये केन हो गई, ठीक है, ये केन है, ठीक है। तो पहले काव्या और कृष्णा का जो हमें रेशो दिया है वो दिया है वन और ये दिया है फोर, इसको आगे बढ़ा दीजिएगा फोर को, ठीक है। फिर हमें क्या दिया है, फिर हमें बोला है काव्या, ओके, काव्य सॉरी केन और कृष्णा। अच्छा केन यहाँ पर दी है तो केन की वैल्यू पहले आएगी, कृष्णा की वैल्यू क्या आएगी, पाँच यहाँ पर आएगी, तो पाँच यहाँ पर बढ़ा दीजिएगा, चार यहाँ पर हो गया, ये बीस हो गया है, और यहाँ पर कितना हो गया, ये पाँच हो गया है, ठीक है, ओके, ये हो गया, ठीक है। अच्छा बोला क्या है आपका, काव्या और केन का जो अंतर है, काव्या ये रही और केन का अंतर कितना एक है, तो इनकी एक रेशो का अंतर कितना है, दो के बराबर है। निकालना क्या है, केन की आयु निकालनी है, तो केन की आयु कितनी है, चार यहाँ पर दी, चार का इंटू दो से कर दीजिए, आठ वर्ष आ जाएगी, कितनी है, आठ वर्ष आ जाएगी, ऑप्शन आएगा eight is the correct answer. इस प्रकार निकालिए, बाकी आप निकालने कैसे भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको ये वाली जो ट्रिक अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यही हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, ओके, शेयर नहीं करा है तो शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।